जय सिया राम, जय हनुमान। आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि बागेश्वर धाम में शादी की अर्जी घर से कैसे लगाएँ। काफ़ी सारे लोगों के कमेंट आ रहे थे कि हमारी कोई ख्वाहिश है या शादी की इच्छा है तो हम अर्जी कैसे लगाएँ। तो मैंने सोचा चलो वीडियो बना के फिर आपको बता देती हूँ। सबसे पहले आपने ऐसे मंदिर में अपने में जोत जगा लेनी है, जैसा आपको दिख ही रहा है वीडियो में, या फिर आप घर के मंदिर में भी कर सकते हो या अलग से चौकी लगा के भी कर सकते हो, जैसे आपको ठीक लगे वैसे आपने कर लेना है। ऐसे जोत जगा लेनी है, प्रसाद रख लेना है, जाप करने के लिए माला रख लेनी है, सिंदूर रख लेना है, ये एक नारियल और पाँच लौंग। अगर जब आप शादी की अर्जी लगा रहे हो उसके लिए आपको चाहिए पीला कपड़ा। एक पीला कपड़ा ले लेना आपने, साफ़ सुथरा, बिल्कुल कोरा होना चाहिए कपड़ा, यूज़ किया हुआ नहीं कि चलो हमने पहले इस पर कोई उपाय किया था वो कर, यूज़ करना है, नहीं। ऐसे पाँच लौंग ले लेनी है आपने। सिंदूर जो हम हनुमान जी को चढ़ाते वही वाला सिंदूर लेना है आपने। मंगलवार को शनिवार को मैंने काफ़ी सारी वीडियो भी डाली हुई है, आपने देखा होगा। चोला चढ़ाने के लिए जो हम सिंदूर यूज़ करते हैं वही सिंदूर आपने यूज़ करना है।
कर जल्दी।
और एक नारियल ले लेना है आपने, ऐसे नारियल पानी वाला होना चाहिए, आप देख के चेक कर लेना। ये सारा सामान चाहिए हमें शादी की अर्जी घर से लगाने के लिए बागेश्वर धाम में। जिन लड़के लड़कियों की शादी नहीं हो रही है उनको अर्जी लगानी है। ऐसे सिंदूर लगा लेना है आपने सारे नारियल के ऊपर, थोड़ा थोड़ा करके, ऐसे करके जैसे आपको दिखाई दे रहा है, थोड़ा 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 आपने ऐसे सिंदूर लगा लेना है। और ये उपाय वो भी कर सकता है जिसकी शादी होनी है, कोई लड़का या लड़की, या उसके फैमिली मेम्बर भी कोई भी कर सकते हैं, मम्मी पापा भाई बहन कोई भी, कि हमारे बच्चे की शादी हो जाए। अगर जब वो खुद करे लड़का या लड़की जिसकी शादी होनी है, जिसकी शादी में बार बार रुकावट आ रही है, सगाई हो जाती है, टूट जाती है, कोई ना कोई बार बार परेशानी आ रही है, तो वो खुद भी कर सकते हैं। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि बच्चे बाहर रहते हैं तो नहीं होता टाइम, तो मम्मी पापा भाई बहन कोई भी कर सकता है। ऐसे आपने सिंदूर लगा लेना नारियल पे, आपको दिख गया है। पीला कपड़ा साफ सुथरा ले लेना है आपने, जैसा आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। कपड़े को आपने ऐसे बिछाना है, उसके ऊपर नारियल रखना है। उसके बाद जो पांच लौंग हमने ली थी, फूल वाली होनी चाहिए लौंग, जिसमें फूल लगा होता है। पूजा पाठ में सारी लौंग जो यूज़ होती है वो फूल वाली ही यूज़ होती है, बिना फूल की लौंग यूज़ नहीं होती। ऐसे फिर इस नारियल को आपने बांध देना है। ये आपका अर्जी वाला नारियल है। इसको बांधते टाइम आपने मन ही मन बागेश्वर धाम को याद करना है, उनसे अपनी अर्जी लगानी है, बोलना है कि हमारे बच्चे की, लड़का या लड़की जिसकी भी शादी के लिए आप अर्जी लगा रहे हो, उसकी शादी हो जाए, उसको अच्छा घर बार मिल जाए। तीन बारी आपने ऐसे हाथ में लेके तीन बारी अपनी मनोकामना बोलनी है कि हमारी लड़की की शादी हो जाए, उसे अच्छा घर बार मिल जाए, हमारी लड़की की शादी हो जाए, उसे अच्छा घर बार मिल जाए, हमारी लड़की की शादी हो जाए, उसे अच्छा घर मिल जाए।
आपने एक ही मनोकामना बोलनी है तीन बारी, इसलिए मैंने आपको बोल के भी दिखाया है, एक ही मनोकामना को तीन बारी बोलना है। ऐसे नहीं कि आपने एक बारी कोई बोली, दूसरी बारी कोई, एक ही बात को बोलना है आपने तीन बारी, जो भी आपकी इच्छा है शादी की, कि हमारे इस लड़के या लड़की की शादी हो जाए। फिर बागेश्वर धाम को आपने याद करना है, हनुमान जी को, बालाजी को, सीताराम बोल के गुरु जी के चरणों में अपनी अर्जी लगानी कि हमारी अर्जी को स्वीकार करें, हम घर से अर्जी लगा रहे हैं कि हमारे बच्चे की शादी हो जाए। उसके बाद आपने फिर माला का जाप करना है 108 बार। माला में आपने ये कवन सो काज कठिन जगमाई वारी चौपाई बोलनी है। अगर जब आप कुछ और बोलना चाहते हो, आपने कोई मंत्र ले रखा है तो आप वो भी बोल सकते हो। ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि यही बोलना, सीताराम बोलना है, जय बागेश्वर धाम बोलना है या फिर ओम बागेश्वर नमः बोलना है, जो आपको ठीक लगे आप वो बोल सकते हैं। बस माला का जाप करना है आपने 108 बारी, ज़रूरी है ये, एक बारी सुबह एक बारी शाम, जब आप अर्जी लगाओगे। मैंने आपको पहले ही बताया था लहसुन प्याज का मना है, ड्रिंक नहीं करनी है, लहसुन प्याज घर में यूज़ नहीं करना है, जब ही आपकी अर्जी स्वीकार होती है, जब आपको उसको पूरे दिल से और श्रद्धा से करते हो। ऐसे अर्जी स्वीकार नहीं होती। किसी की ज़्यादा मजबूरी है वो अलग बात है। जैसे मेरे पास कमेंट आए थे, उन्होंने बताया था हमारी ये ये परेशानी है, तो उनकी अलग बात है। जिसकी मजबूरी है उसका तो भगवान को भी पता है कि वो इन चीज़ों को नहीं छोड़ सकता या फिर कोई परेशानी है, लेकिन जो छोड़ सकते हैं, जो कर सकते हैं, उनको ये सब चीज़ नहीं करना है। लहसुन प्याज यूज़ नहीं करना है, अंडा नहीं खाना है, चिकन नहीं खाना है, इन सब चीज़ों का आपने ध्यान रखना है। माला का जाप कर लेना है आपने ऐसे 108 बारी, एक बारी सुबह एक बारी शाम को। घर के मंदिर में दीपक लगा के वहीं आसन बिछा के आप ऐसे कर सकते हो। आपने आहुति भी देनी है, जैसे आपको पता ही है हर वीडियो में आहुति की डाली हुई है हमने। तो पूजा जब ही होती है पूरी, जब हम उसमें आहुति भी देते हैं। आपने 11 या 21 आहुति देनी है, ये तो देनी ही देनी है, आप इससे ज़्यादा भी दे सकते हो। 11 या 21 आहुति देनी है आपने। ओम बागेश्वराय नमः, ओम बागेश्वराय नमः, ऐसे करके। और जो नारियल है, अर्जी वाला लगा हुआ नारियल है, इसको किसी साफ सुथरी जगह पे आपने बांध के रखना है। अगर जो घर के मंदिर में रखना चाहते हो तो मंदिर में रख सकते हो, उसके अलावा और कोई अच्छी जगह है जहाँ पे आप इसको रख सकते हो वहाँ पे रखना है। और इसको आपने फिर बागेश्वर धाम में जाके बांध के आना है इस नारियल को, जब भी अर्जी स्वीकार होती है। और अर्जी का बोलते हैं कि भाई स्वीकार हुई या नहीं, तो आपको या आपके परिवार में से किसी भी फैमिली मेम्बर को अगर जब बंदर दिखाई दें तो आप समझ जाना आपकी अर्जी स्वीकार हो गई है। या फिर ऐसे भी आप कहीं आ रहे हो जा रहे हो, आपको अचानक से बंदर दिख गए जब आपने अर्जी लगाई है, तब आपको बंदर दिख जाए ना, आप समझ लेना आपकी अर्जी स्वीकार हो गई है।
किसी ना किसी को ज़रूर दिखेंगे, चाहे एक दिन दिखें या दो दिन दिखें। आपने सुना ही हुआ है, बागेश्वर बाबा यही बताते हैं कि आपकी अर्जी स्वीकार हो गई है तो आपको बंदर ज़रूर दिखाई देंगे। आपको या आपके घर में कोई भी है जो मम्मी पापा भाई बहन किसी भी फैमिली मेम्बर को बंदर सपने में दिखाई दे सकते हैं, या फिर वैसे भी आप कहीं आ रहे हो, कहीं जा रहे हो, आपको बंदर दिख गए हैं तो वही उसका मतलब है कि आपकी अर्जी स्वीकार हो गई है। आपने हनुमान चालीसा का भी पाठ करना है, एक बारी सुबह एक बारी शाम को। जब माला का जाप करोगे, आहुति दोगे, तब आप हनुमान चालीसा का पाठ भी करना, ये बहुत सही रहेगा आपके लिए। मुट्ठी बांध के आपने तीन बारी, जो आपने अर्जी लगाई थी ना, मन ही मन में बोला था कि हमारी लड़की की शादी हो जाए, मुट्ठी बांध के तीन बारी आपने वही दोबारा से दोहराना है कि हमारी लड़की की शादी हो जाए, हमारी लड़की की शादी हो जाए, हमारी लड़की की शादी हो जाए। ऐसे आपकी अर्जी स्वीकार हो जाएगी। जय सिया राम।